दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विन केजरिवाल की हफते में चार बार वकीलों से मिलने की मांगी याचिका पर सोमवार को दिल्ली हाई कोट में सुनवाई कुई जस्टिस नीना बंसल करशना की बेंच ने मामले को लेकर तिहाड अधिकारियों और ईडी को नोटिस जारी किया है केजरिवाल ने याचिका में कहा था कि उन पर देश भर में 35 अलग अलग मामले चल रहे हैं फिलाल हुने हफते में दो ही बार वकीलों से मिलने की अनुमती है उन्हें कम से कम चार बार वकीलों से मिलने की इजाज़त मिलनी चाहिए केजरिवाल ने जेल में दो अतिरिक्त मीटिंग की याचिका पहले ट्रायल कोट में लगाई थी इस वरान उनने कहा था कि ये दो मीटिंग वीडियो कॉंफरेंस के जरे भी कराई जा सकती है हलाकि ट्रायल कोट की स्पेशल जज कावेरी बावेजा ने याची का खारिच करते हुए कहा था इस तरह की याची का पहले भी लगाई जा चुकी है इसके बाद केजरीवाल ने हाई कोट में याची का लगाई जिस पर जस्टिस नीना बंसल ने एडी और जेल अधिकारियों को साथ दिन में जवाब देने का आदेश सुनाया है मामले की अगली सुनवाई अब पंदरा जुलाई को होगी सिबी आई ने 25 जुन को रात 9 बजे तीहाड जाकर शराब निती में ब्रश्टाचार को लेकर केजरीवाल से पूश चार्च की थी इसके बाद 26 जुन को गिरफतार किया था इससे पहले शराब निती में मनी लांडरिंग के आरोब में इरी ने 21 मार्च को उन्हें गिरफतार किया था वे 10 माई से 2 जुन याने 21 दीन के लिए पेरोल पर थे इसी के साथ बने रहे हैं राजनमत दुनिया के साथ धन्यवाद अप्शन कर दोदिए में था जो पाहिएमाद रुम जाको पर में इससे जादेवाद दोगवाद राजनमत दूप्पाद यादनमत दूपर यादनमत धन्यवाद थिए हो बन्त भुम झाल, झाल, झाल